माननी लाल बहात्तूर जी उत्तर प्रदेश चे हैं मैं उन्हें अगले उद्वोधन के लिए आमंत्रित करती हूँ शाथियो उनका श्रागत भी जोरदार तालियों से किया जाए साथियो ऐसा लग रहा है कि कुछ तो तालियां बज रही है लेकिन हमारता जो एक आदिवासी समाज का परिशेव होता है और वो नारा जो हम देते हैं वो इस तरह से आवाज उठनी चाहिए कि नाकूर से लेकर के यूपी नागालेंड सब जगह जो है एक ही नारा रहे और आवाज मैं बतारो जय जोहार साथियो जोहार साथियो मुझे अपना परिश्या देने में बहुत सरमिंदगी महसूस होती है क्यों कि यूपी से हम चल करके आए हैं और ऐसी जगह से आए हैं कि जिला बनारस का गाम सुने होगे उहां से हमने एक पीम दिया है आईसा पीम दिया जो देश का रेल बेज दिया हवाई जहाज बेज दिया और हम जैसे आदिवासियों का जल जंगल जमीन बेज दिया हम कभी भी अगर कोई पर्चे होता है ना तो हमको बनारस का नाम लेने में सरमिंदगी महसूस होती है हम लोग कहीं जाते हैं जैसे दूसरे नितराज में जारखंड हुआ एमपी हुआ महाराष्ट कहीं जाते हैं तो हमको इतनी सरमिंदगी महसूस होती है कि जैसे ही नाम आता है बनारस का हाँ मोदी जी के हाँ से शेत्र से आये हैं तो साथियों यह हमां एक आग्रह है जो हम लोग एक नागपूर से अंतराश्ट्री मिशन में सारे मंच के उपस्ति साथी गड़ और इवन के साथी है और सारे लोग से एक आग्रह है यह राश्टी अस्तर से लेकर के एक गाउं तक छोटे छोटे कस्बे तक यह हमारा जो है एक पर्चे होना चाहिए जो छोटे छोटे टुकड़ी जाती हैं बटे जैसे हमारे यहां अभी बगल में सोन भद्र मिर्जियापूर देखिए तो वहां पता लगा कि कुछ लोग एस्टी में है वही बनारत जिलेवाई की मैं बात कर रहा हूँ जिलेवाई में चले आये तक हाँ यहां ओबी सी है अईसी के नाम पे हम लोगों को बंचित किया जाता है हमारी जो जमीने जमीने मैं बता रहा हूँ सोनभद और मिर्जियापुर की इस तरह से अद्रहन की गई सामन्ती विचारधारा के लोगों से कुछ तो जंगल के नाम पे ले लिया गया कुछ जमीने जो सिड़री एक्टाया था ये अपना उन्मूलन क्या कोलते हैं उसको जमिदारी उन्मूलन जन्मारी उन्मूलन के नाम पे जो जमीने थी हम लोगों के पास ज़्यादा उसको छीना गया लेकिन वही वही जो सर्व समाज के लोग हैं उन्होंने ट्रस्ट बना करके तीन तीन सो भी गहे चार चार सो भी गहे जमीनों को आज भी जिन्दा रखा है साथियों बहुत कम समय है हमको अभी अपना समात करना है अतित लोग है इसलिए मैं एक नारा देता हूँ और अपनी समात्ति करता हूँ जै जुहार जै जुहार धन्यवासे